हेलो एवरीवन, मेरा नाम है प्राची और आप सभी का welcome है हमारे चैनल सरकारी अध्यापक पर। आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे और CTET की लगभग तैयारी आपकी हो चुकी होगी। देखिए, बहुत सारे mock test, previous year papers हमने आपके साथ डिस्कस कर लिए हैं। बहुत लोगों की क्वेरी आ रही थी कि जो EVS में न्यूमेरिकल्स पूछे जाते हैं, कम से कम दो न्यूमेरिकल्स जो है EVS में पूछे जा रहे हैं और उनके टॉपिक भी लगभग निश्चित ही हैं, लगभग पिछले एक दो साल से है ना, वही टॉपिक के दो क्वेश्चंस आपको EVS में देखने को मिलते हैं। तो वो बच्चे उसमें कंफ्यूज रहते हैं, तो वो सिर्फ उसी के लिए आज हमने आज का सेशन रखा है। आज के सेशन में हम डायरेक्शन वाले क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, जो दिशा वाले क्वेश्चंस आपके आते हैं ना, डायरेक्शन वाले, EVS में एक क्वेश्चन आता है, उसको डिस्कस करेंगे। ठीक है, पूरा आपका डाउट क्लियर हो जाएगा, यानी कि एग्जाम में आपसे ये क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं छूटेगा। और एक क्वेश्चन आता है टाइम और स्पीड का, है ना, टाइम वाला क्वेश्चन आता है, सिंपल टाइम वाला आता है कि एक ट्रेन इस टाइम यहाँ से चली और इस टाइम पहुँची तो कितना समय उसको लगा। उस वाले क्वेश्चन को हम नेक्स्ट सेशन में करेंगे और आज के सेशन में डायरेक्शन वाले क्वेश्चन का हम जो है अच्छे से एनालिसिस कर लेंगे, फिर आपका जो है गलत नहीं होगा एग्जाम में। ठीक है, तो अब आज का सेशन हम शुरू करते हैं। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लेना, जिससे कोई भी वीडियो आती है तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। ठीक, चलो तो अब आज का जो सेशन है वो हम शुरू करते हैं। देखो, जो डायरेक्शन है, ये डायरेक्शन आपका बेसिकली आता है किसमें, ये बेसिकली टॉपिक होता है रीजनिंग का। ठीक है, तो इसका, इस क्वेश्चन को आज हम डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं और इसका सोल्यूशन क्या रहेगा, क्या डायरेक्शन रहेगी, उसको स्टार्ट करते हैं। देखो, इस क्वेश्चन में क्या बोला है, पढ़ लेते हैं। आपका घर जो है एक्स पर स्थित है तथा आपका विद्यालय वाई पर है। जो घर है वो एक्स पर है और जो स्कूल है वो वाई पर है। अच्छा, after simplifying this, before simplifying this question मैं आपको डायरेक्शन की कुछ सिंपल चीज़ें बता देती हूँ जो आपको पता होनी चाहिए, उसके बिना आप डायरेक्शन सॉल्व नहीं कर सकते। देखो, इस तरह से अगर आप डायरेक्शंस बनाते हो तो ये तो होता है ईस्ट, ये होता है वेस्ट, ये होता है नॉर्थ और ये होता है साउथ, यानी कि पूर्व, पश्चिम, उत्तर और ये होता है दक्षिण। हिंदी इंग्लिश वाले दोनों ध्यान से देखिएगा। तो जब भी आपको कहे कि वो पूर्व में मुड़ा है तो आपको ये सेंटर पॉइंट मानना है। ये क्या मानना है, सेंटर पॉइंट। तो पूर्व में मुड़ा है तो किधर मुड़ेगा, इधर। पश्चिम में जाएगा तो इधर से किधर जाएगा, इधर जाएगा। नॉर्थ में जाएगा तो किधर जाएगा, इधर, और साउथ में जाएगा तो इधर जाएगा। ठीक है, ये चीज़ है। इतना आपको क्लियर हो गया कि जब भी किसी पर्टिकुलर पॉइंट से आपको बोले कि नॉर्थ में जाना है यानी कि उत्तर में, तो आप ऊपर की तरफ चलोगे। आपको बोले ईस्ट में जाना है, पूर्व में, तो आप इधर चलोगे। दक्षिण में बोले तो इधर और पश्चिम में बोले तो इधर। इतनी बात क्लियर है आपको।
अब ये तो हो गई मेन चार डायरेक्शंस, इसके अलावा चार होती हैं सब डायरेक्शंस, ठीक। ये मेन डायरेक्शन होती हैं चार, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ। इसके बाद चार होती हैं सब डायरेक्शंस। अब उनमें आप देखिएगा सब डायरेक्शन क्या होती है, इन्हीं के बीच से निकलती हैं। जैसे ये नॉर्थ है और ये ईस्ट है, तो इसके बीच से आपका क्या निकल जाएगा, इसके बीच से आपका निकल जाएगा नॉर्थ ईस्ट। क्या निकल जाएगा, नॉर्थ ईस्ट। ये आपका हो गया नॉर्थ ईस्ट। अब इन दोनों के बीच से आपका क्या निकलेगा, साउथ ईस्ट के बीच में है तो ये हो जाएगा साउथ ईस्ट। ये साउथ वेस्ट के बीच में है तो ये आपका हो जाएगा साउथ वेस्ट, और ये नॉर्थ वेस्ट के बीच में है तो ये डायरेक्शन हो जाएगी नॉर्थ वेस्ट। वैसे आपको डायरेक्टली जो क्वेश्चन पूछेगा सिंपल वाली डायरेक्शन पर ही पूछेगा, पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण पर, लेकिन अगर बाय चांस अगर इन डायरेक्शन से भी पूछने लगे तो आपको पता होगी ना कि आपको अगर इस पॉइंट से आपको साउथ ईस्ट में जाना है तो आप इधर जाओगे, अगर बोले नॉर्थ ईस्ट में जाना है तो आप इधर जाओगे। तो समझ गए, इसका चाहे आप स्क्रीनशॉट भी ले लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लो। अब हम क्वेश्चन शुरू करते हैं, बस हमें इसी के अकॉर्डिंग जो है चलना होता है, डायरेक्शन सॉल्व करनी होती है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं अब हम इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन। क्या इसने बोला है आपको, इसने आपसे बोला है आपका जो घर है वो एक्स पर है, तो घर कहाँ पर है, एक्स पर है, और वाई पर है आपका स्कूल यानी कि विद्यालय, ठीक। यद्यपि आपका विद्यालय ठीक सामने है, लेकिन आप कैसे जा रहे हो, जो रास्ता है वैसे तो वो ठीक सामने डायरेक्शन में है आपका स्कूल आपके घर से, लेकिन बीच में व्यस्त हो राजमार्ग होने के कारण आप सीधे नहीं जा सकते हो, ठीक है। तो आप घूम कर जाओगे अपने घर से विद्यालय। तो आप कैसे जाओगे, घर से कहाँ जा रहे हो, विद्यालय, क्योंकि इसने बोला है कि विद्यालय ठीक सामने है, तो कहाँ से चलना है, घर से चलना है। अब इसने बोला है पहले आप ठीक दक्षिण में 125 मीटर जाते हैं। अब देखो आप कहाँ से शुरू करोगे, आप एक मेन पॉइंट ले लो बीच में, अब यहाँ से शुरू करो। उसने बोला दक्षिण में 125, दक्षिण क्या है, नीचे है। ये क्वेश्चन पहला है इसलिए मैं थोड़ा स्लो आराम से आपको बता रही हूँ। दक्षिण में कितना चलना है, 125, तो ये हमने दक्षिण, अच्छा ऐसे आप डायरेक्शन का साइन ज़रूर लगाना जो एरो लगाया है, इससे आपको लेफ़्ट और राइट का ज्ञान होगा। कभी-कभी आपको एक डायरेक्शन में या दो डायरेक्शन में चला के बोल देता है कि वो अपने राइट चला या अपने लेफ़्ट चला, तो ध्यान रखना जैसे एरो होगा ना वही आपकी डायरेक्शन होगी। अब देखो मान लो इधर देखो, ये एरो अगर ऐसे है, ये राइट है और ये लेफ़्ट है, लेकिन अगर ये एरो उल्टा कर दिया जाए तो ये राइट हो जाता है, ये लेफ़्ट। अब एरो अगर ऐसे है पश्चिम पूर्व की तरफ तो ये राइट है और ये लेफ़्ट है। एरो अगर पश्चिम की तरफ है तो ऊपर वाला राइट हो जाता है और नीचे वाला लेफ़्ट। तो एरो इसलिए आप ज़रूर लगाना, ठीक है, जिससे डायरेक्शन का ज्ञान आपको रहे। अब 125 मीटर दक्षिण यानी कि नीचे चला। अब आगे क्या बोला है, फिर ठीक पूर्व में 100 मीटर चलता है। पूर्व, अब यहाँ से पूर्व, पूर्व किधर होगा, इधर होगा, और कितना बोला है इसने, 100 मीटर, तो ये 100 लिख देते हैं। डायरेक्शन का साइन भी हम लगाते हुए चल रहे हैं, पूर्व में अब यहाँ से वो 100 चला।
अंत में आप ठीक उत्तर में 125 चलते हैं। अब उत्तर ऊपर की ओर है तो ये आपका उत्तर में कितना चला, 125 चला। अब वो विद्यालय वाई जो है पहुंच चुका है, तो ये क्या है, वाई विद्यालय, और कहाँ से चला था, ये एक्स से चला था। ये क्या है, वाई, ये एक्स से चला था, वाई पर आ गया। अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने ये इसी के सामने क्यों रोका है यहाँ पर ये डिस्टेंस, ठीक है, ये यहाँ पर क्यों रोकी है, क्योंकि ये 125 थी। अब इसके पैरेलल भी हमें 125 ही तो चलना है, तो ये बराबर पॉइंट पर आकर रुकेगी, क्योंकि अब तो ये पैरेलल लाइंस हो गई दोनों। अब देखो जब ये दोनों लाइंस पैरेलल हैं तो ये डिस्टेंस भी सेम होगी, ये 100 है तो ये भी कितनी हो जाएगी, 100 हो जाएगी। समझ रहे हो आप इतनी बात? अगर आपको क्लैरिटी नहीं है कमेंट बॉक्स में लिख देना, फिर से आपको हम बता देंगे। लेकिन समझो, देखो यहाँ भी 125 चले थे, फिर इसी डायरेक्शन में 125 चलना है तो इतनी बराबर डिस्टेंस हो जाएगी। अब ये दूरी जो आ रही है इसके बराबर आ रही है तो ये भी 100 हो जाएगी। अब क्वेश्चन में देख लेते हैं पूछा क्या है। पूछ रहा है कि y पर विद्यालय के सापेक्ष x पर आपका घर कहाँ स्थित है। Y देखो दो क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि y के सापेक्ष x कहाँ है, स्कूल के सापेक्ष घर कौन सी दिशा में है, या घर के सापेक्ष स्कूल कौन सी दिशा में है। दोनों मेरी बात ध्यान से सुन, या तो पूछेगा स्कूल से घर, ठीक है, स्कूल से घर की जो डायरेक्शन है और दूरी, तो स्कूल हो गया y और x क्या हो गया आपका घर। तो अगर मैं स्कूल y से, स्कूल y है और घर x है, तो y से x की दूरी कितनी है, 100 मीटर है। और डायरेक्शन क्या है, y से x की डायरेक्शन, y से x की ये वाली डायरेक्शन पूछ रहा है, y से x, तो ये वाली डायरेक्शन हो गई, तो ये तो पश्चिम हो गया, तो 100 मीटर पश्चिम में हो गया ये आपका। ये मैंने y से x की डायरेक्शन आपको बताई है पश्चिम में। अब अगर घर से स्कूल, अगर स्कूल की डायरेक्शन और दूरी पूछे तो दूरी तो दोनों की 100 ही है, तो दूरी तो 100 मीटर ही आएगी। अगर घर से आपसे स्कूल की दूरी पूछे तो 100 मीटर आएगी, और यहाँ पे डायरेक्शन चेंज हो जाएगी क्योंकि अब घर की तरफ से हम स्कूल की तरफ को पूछ रहे हैं, तो ये आपका पूर्व में आ जाएगा। ये किस में आ जाएगा, पूर्व में। यहाँ पर पूछा है y पर x, y विद्यालय के सापेक्ष x कहाँ पर है, ठीक है, तो y के सापेक्ष, y विद्यालय के सापेक्ष जो x है वो किस में है, 100 मीटर पश्चिम में है। ये वाला केस आपसे पूछा है, y के सापेक्ष जो x है वो किस में है, तो ये वाली कौन सी डायरेक्शन होती है, पश्चिम, तो पश्चिम में कितना है, 100 मीटर। आशा करती हूँ मैं आपको ये क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। अब इस सेशन के बाद जितने क्वेश्चन भी होंगे, 2 3 या 4 5, आपको खुद से प्रैक्टिस करनी है इन क्वेश्चन की फिर से, जब तक क्योंकि आप पेन पेपर लेकर इन डायरेक्शन को सॉल्व नहीं करोगे आपको क्लियर नहीं होगा। चलो अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही था जो मैंने आपको कराया है। अब अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है।
ये आपसे कहता है कि किसी डॉक्टर का घर एक्स पर है और उसका अस्पताल वाई पर है, तो डॉक्टर का घर हो गया एक्स, ठीक है, और उसका जो हॉस्पिटल है वो कहाँ पर है, वाई पर। ये घर है और ये क्या है, हॉस्पिटल है डॉक्टर का। डॉक्टर के घर से हॉस्पिटल जाने के लिए कोई सीधी सड़क नहीं है, तो डॉक्टर पहले ए पर जाता है जो एक्स के ठीक पूर्व में इतना है। तो देखो अब इसको शुरू करते हैं। डॉक्टर पहले, डॉक्टर का घर, क्योंकि घर से कहाँ जा रहा है, अस्पताल जा रहा है, तो घर हो गया एक्स, तो मान लेते हैं यहाँ पर कोई एक्स हो गया, ठीक है, डॉक्टर का घर है। फिर इसने बोला कोई सीधी सड़क नहीं है, तो वो डॉक्टर पहले ए पर जाता है और ये कहाँ है, एक्स के ठीक पूर्व में 600 मीटर, तो ये एक्स है, एक्स का ठीक पूर्व हमने ये लिया, ये हो गया 600 मीटर, ठीक। थोड़ा और लंबी लाइन ले लेते हैं, एक्स के पूर्व में ये हो गया 600 मीटर, ये ए पॉइंट को इसने बोला है, ठीक है, पूर्व में इधर ही तो चलेगा जिधर मैंने ये डायरेक्शन लगाई है, ठीक। एक्स वो पहले ए तक जाता है जो एक्स के ठीक पूर्व में, तो एक्स के ठीक पूर्व में 600 मीटर की दूरी पर हमने ए को ले लिया। आगे कहता है फिर वो बी पर जाते हैं जो ए के ठीक दक्षिण में साढ़े चार सौ, तो ए के ठीक दक्षिण में आप साढ़े चार सौ चलो तो ए का दक्षिण नीचे की तरफ होगा और हमें कितना चलना है, साढ़े चार सौ, और कहाँ पहुँचेंगे हम, बी पर पहुँचेंगे। इतनी बात क्लियर है। फिर वो सी पर जाता है और सी कहाँ पर है, बी के ठीक पश्चिम में 120 मीटर पर। अब बी का पश्चिम किधर होगा, इधर होगा, और 120 की क्या है, दूरी है, ठीक है। और अंत में वह वाई पर अपने अस्पताल पहुंचते हैं जो सी के ठीक उत्तर में 90 मीटर है। अब ये पॉइंट सी था, सी का उत्तर कहाँ होगा, ऊपर की साइड होगा, सी का उत्तर कहाँ होगा, ऊपर की साइड, और कितना, कितने मीटर इसने बोला है, 90 मीटर, तो ये हो गया 90 मीटर। ये इसका हॉस्पिटल है तो इसको वाई लिख लेते हैं, ठीक। अब इसने पूछा है कि अस्पताल के सापेक्ष डॉक्टर के घर की सही दिशा बताओ। अब यहाँ पर आपकी वो दिशा काम आएंगी जो मैंने बताई थी। ये क्या है आपका, उत्तर पूर्व है, नॉर्थ ईस्ट, ये उत्तर पश्चिम है, नॉर्थ वेस्ट, ये साउथ ईस्ट है और ये साउथ वेस्ट है। अब इसने पूछा अस्पताल के सापेक्ष घर की दिशा, यानी कि इस वाई पॉइंट से ये जो एक्स की दिशा जा रही है ये आपको बतानी है, कौन सी दिशा होती है ये। देखो मैंने दिशाओं में आपको बताया है ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, तो ये कौन सी डायरेक्शन है, ये ये वाली तो होगी, ये वाली जो वाई से एक्स वाली है ये डायरेक्शन है, कौन सी है ये, नॉर्थ वेस्ट है, यानी कि ऑप्शन नंबर टू आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे डायरेक्शन पूछी है आपसे, ठीक है, यहाँ पर आपसे क्या पूछा है, डायरेक्शन पूछा है। तो इस तरह से क्वेश्चन सॉल्व किया जाता है। समझ आया आपको? एक बार खुद से भी ड्रॉ करके देखोगे तो और चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। अब एक और क्वेश्चन कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कहता है कि मयंक 25 मीटर दक्षिण की ओर चलता है, तो मान लेते हैं यहाँ मयंक है, क्या बोला है, 25 मीटर दक्षिण, तो 25 मीटर दक्षिण में इसको हमने चला दिया। फिर दाहिनी ओर घूमकर, अब देखो लेफ्ट राइट का काम है, अब यहाँ अगर मैं नीचे की तरफ देख रही हूँ तो मेरा राइट साइड ये होगा और लेफ्ट साइड ये होगा। अगर मैं नीचे देख रही हूँ तो सीधी ऊपर देख रही हूँ तो ये राइट है और ये लेफ्ट है, लेकिन नीचे देखूंगी तो राइट लेफ्ट चेंज हो जाएगा, अभी मैंने बताया था आपको। तो अब यहाँ से दाहिनी ओर घूमता है और 20 मीटर चलता है। दाहिनी ओर उल्टा हो जाएगा क्योंकि नीचे देख रहा है, ये कितना चला, 20 मीटर चलता है। फिर बाईं ओर घूमकर 30 चलता है। अब ऊपर वाला राइट है इसका, नीचे वाला लेफ्ट है, तो ये लेफ्ट में चल रहा है 30 मीटर, तो यहाँ पर ये कितना चला, 30। पुनः अपनी बाईं ओर घूमकर 20 चलता है। अब इसका बाईं ओर किधर होगा, नीचे देख रहा है तो बायां इसका इधर होगा, और कितना चला है ये, 20 चला है, तो ये चल दिया है 20। तो वो अपने प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूर है, तो टोटल डिस्टेंस ये निकालनी है। ये तो प्रारंभिक बिंदु था, तो जहाँ पर वो अब है यहाँ पर है, ये दूरी निकालनी है। तो ये सिर्फ आपको ड्रॉ करना इंपॉर्टेंट है, दूरी तो आप आराम से निकाल लोगे, ठीक। अब देखो ये भी 20 थी, ये भी 20 है, ये 30 है, तो ये भी कितनी हो जाएगी, 30 हो जाएगी। तो टोटल दूरी कितनी हो जाएगी, 25 प्लस 30, ये आपकी हो जाएगी 55 मीटर। तो अपनी प्रारंभिक बिंदु से वो 55 मीटर की दूरी पर है। क्लियर हुआ आपको ये क्वेश्चन? देखो पहले वो दक्षिण में 25 चला, ठीक है, फिर इसको कहाँ चलना था, अपने राइट में चलना था, तो राइट इसका इधर होगा क्योंकि उल्टा देख रहा है। राइट में 20 चले हम, फिर इसने बोला लेफ्ट में 30 चलो, लेफ्ट में 30 चले, फिर इसने बोला फिर लेफ्ट में 20 चलो, तो ये 20 चले। अब ये 20 था, ये भी 20 था, तो ये अगर 30 है तो ये भी आपका क्या हो जाएगा, 30, और यही तो दूरी पूछी पूछी है यहाँ से यहाँ तक, तो इसको ऐड कर देंगे। क्लियर है आपको ये क्वेश्चन? ठीक है, अपने आप मैं हर क्वेश्चन के बाद आपको बोल रही हूँ, जब तक आप खुद से सॉल्व नहीं करोगे, देखो थोड़ा मुश्किल हो जाएगा आपको इसको सॉल्व कर पाना। नेक्स्ट में आपसे कहता है राजेश दक्षिण की ओर 16 मीटर चलता है, तो यहाँ से इसको चलाना शुरू करते हैं। दक्षिण में 16 चलता है, दक्षिण नीचे की साइड है 16। फिर बाईं ओर मुड़कर 5 मीटर चलता है। बायां किधर होगा, अब नीचे देख रहा है तो उल्टा बायां होगा, जहाँ सीधा है वहाँ उल्टा, उल्टा है सीधा। बाईं ओर 5 मीटर, तो ये बायां ओर इसका हो गया और ये 5 मीटर इसको चला दिया। फिर उत्तर की ओर मुड़कर वो 7 मीटर चलता है, थोड़ा और आगे तक ले लेते हैं, ऊपर चल, उत्तर की ओर चलता है 7 मीटर, उत्तर तो ऊपर की तरफ है तो इसको 7 चला दिया, ठीक। ये पॉइंट थोड़ा और ऊपर ले लेते हैं, ठीक है, ये 16। अब इसको उत्तर की ओर 7 चलाने के बाद दाईं ओर वो 12 मीटर चलता है। अब इसको दाईं ओर लेके कितना चला दो, 12 मीटर चला दो। फिर अंत में दाईं ओर 9 चलता है। अब देखो जब पूर्व में वो देख रहा है तो ये राइट है और ये लेफ्ट है, तो इसने राइट में बोला है 9 मीटर, तो राइट में 9 मीटर चला दो।
तो ये नौ मीटर चला है राइट में। ठीक, अब बताना है कि वो अपने प्रारंभिक स्थान से कितना दूर है। इस पॉइंट से उसकी दूरी बतानी है, इस पॉइंट की कितनी दूर है। अब देखो एक चीज़ समझो, ये इतनी दूरी क्या है, सात है, ये सात है, तो ये इतनी क्या होगी, सात होगी, ये इतनी क्या होगी, सात, तो बाकी की जो बची वो कितनी होगी, दो, क्योंकि टोटल देखो ये डिस्टेंस टोटल नौ है, लेकिन इसके पैरेलल जो है वो सात है, तो यहाँ तक ये भी सात होगी, तो बची कितनी, दो, तो ये नीचे वाली दो हो जाएगी। ठीक है, तो ये सात है, ये सात है, अगर डॉट करके इसको यहाँ तक मिला दें, ऊपर वाली बारह है तो ये भी बारह हो जाएगी। समझ आई इतनी बात? ये सात है, ये सात है, ऊपर वाली बारह है, नीचे वाली भी इसके पैरेलल हो जाएगी, बारह हो जाएगी, क्योंकि बराबर डिस्टेंस है। अब दूरी देखो कैसे निकालते हैं। दूरी निकालने का तरीका क्या होता है, आपने एक फॉर्मूला सुना है, राइट एंगल ट्राइंगल का फॉर्मूला होता है कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर। ठीक है, ये होता है हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर इक्वल्स टू यहाँ पर आपका बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। अब कर्ण तो हमें निकालना है क्योंकि प्रारंभिक स्थान से कितनी दूर है, हमें ये वाली दूरी निकालनी है, ए ये वाली, ये वाली दूरी हमें चाहिए। अब ये वाली दूरी कैसे निकलेगी, ठीक है, देखो ये वाली दूरी कैसे निकलेगी। अब ये टू है आपका इतना, तो इसको नीचे तक मिला दो, टू आपका ये हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि हमें इसको यहाँ पर मिलाना है, यहाँ तक कि हमें डिस्टेंस चाहिए। अब इतनी नीचे की टू थी इसलिए ये टू कर ली। अब ये ऊपर वाली कितनी थी, बारह तो ये है और पाँच ये है, सत्रह, तो ये कितनी हो गई, सत्रह हो गई। समझ आया कैसे किया, दोबारा बता दूंगी इस क्वेश्चन को, फिलहाल यहाँ से कनेक्ट करो। ये दो थी, ठीक है, तो हमने इसको बढ़ाया आगे, दो ले ली, फिर नीचे इसको नीचे तक ड्रॉ कर लिया, ये पाँच थी और ये बारह, बारह पाँच टोटल सत्रह थी, तो टोटल सत्रह हो गई। ये लंब है, ये आधार है, कर्ण हमें निकालना है, तो क्या लंब का आधार का स्क्वायर कितना हुआ, ये आधार है सत्रह, सत्रह का स्क्वायर टू एट्टी नाइन, और लंब का स्क्वायर देखो लंब कितना होगा, ये पूरा सोलह और दो अट्ठारह, अट्ठारह का स्क्वायर थ्री ट्वेंटी फोर। ठीक है, तो इनको ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा छः सौ तेरह, तो रूट छः सौ तेरह इसका जो है आंसर आ जाएगा। हो सकता है कैलकुलेशन इधर उधर थोड़ी बहुत हो गई हो, लेकिन इसको सॉल्व करने का तरीका यही है। समझ आई आपको इतनी बात? ठीक, तो कैसे हमें ये वाली दूरी निकालनी है, अपने स्थान से कितनी दूर है, तो वो कहाँ पर है, नीचे यहाँ पर है, तो ये कर्ण हमें निकालना है, तो हमें इसके लिए लंब चाहिए और आधार, जो कि हमने सोलह और तो अट्ठारह का स्क्वायर ले लिया और नीचे सत्रह का स्क्वायर ले लिया, तो कर्ण आ जाएगा। ठीक, इसको मैं आपको एक बार और फिर से बता देती हूँ। दक्षिण की ओर सोलह मीटर, ये सोलह मीटर चले। फिर इसने बोला बाएं मुड़कर पाँच, सॉरी ये इसका राइट हो जाएगा, देखो यहाँ से हम चले सोलह, बाएं पाँच चलना है, बायां हो जाएगा इधर, ये हो गया पाँच। इसके बाद उत्तर की ओर सात, ऊपर उत्तर हो जाएगा सात। फिर दाईं ओर मुड़कर बारह, ये दाईं ओर हो जाता है इधर, तो ये हो गया बारह। फिर अंत में दाईं ओर नौ, दाईं ओर नीचे हो जाएगा आपका ये नौ, ठीक। अब चूंकि इसको यहाँ पर अगर हम मिला लें, टोटल नौ है तो ये सात है तो ये भी सात हो जाएगा, और टोटल नौ था तो नीचे वाला दो हो जाएगा, ठीक। अब हम क्या करेंगे, ये वाली डिस्टेंस ऐसे ड्रॉ कर लेंगे, तो ये दो है तो ये भी दो, और ये इसको भी हमने ऐसे ड्रॉ कर लिया, ये टोटल ये बारह था, ये भी बारह था, तो ये बारह पाँच टोटल सत्रह, तो ये भी टोटल कितना हो गया, सत्रह हो गया। ऐसे तो हमने किया था क्योंकि हमें इस पॉइंट से इस पॉइंट की दूरी निकालनी है जहाँ पर वो पहले था और जहाँ पर अब है, और ये क्या है हमारा कर्ण है, ये है लंब और ये है आधार। और आज तो मैंने क्या बताया है, कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर, तो सत्रह का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर, लंब टोटल कितना हो गया सोलह और दो अट्ठारह, तो अट्ठारह का स्क्वायर। सॉल्व करके कर्ण की वैल्यू निकाल लेंगे, कोई भी कंडीशन दी हो यही तरीका उसमें यूज़ किया जाएगा। उम्मीद है मुझे आपको ये सारे क्वेश्चंस जो मैंने आज कराए हैं क्लियर हो गए होंगे, और क्लियर हुए हैं तो लाइक आपको करके बताना है, थोड़ा अप्रिशिएशन देना है आपको अपनी तरफ से अगर आपको सारी चीज़ें अच्छी तरह से समझ आई हो तो। और फिर भी कोई डाउट रहा है या नहीं रहा है तो भी खुद से आपको एक क्वेश्चन ज़रूर सॉल्व करने। अगर आपको एक नंबर नहीं गंवाना CTET में, EVS में, अगर आप सोच रहे हो न्यूमेरिकल स्किप कर देंगे तो स्किप करने की ज़रूरत नहीं है, इतना टफ नहीं होता। कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के बाद बहुत कम समय में आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। ये क्वेश्चन बहुत टिपिकल भी आते हैं, लेकिन CTET में टिपिकल नहीं आते, तो आप इसको बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। उम्मीद है सेशन आपको अच्छा लगा होगा। सेशन अच्छा लगा है कमेंट करके भी ज़रूर लिखिएगा, और आपसे जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जिसके जिसमें हम टाइम वाले क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। और बाकी आप बाकी वीडियोस अगर नहीं देखी हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की तो आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो चलिए फिर आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं फिर आ, किसी नई वीडियो में जल्दी ही। तब तक के लिए पढ़ते रहिए। Thank you.